स्वागत है तो देखिए ये क्लास नाइन्थ की मौनिंग शिफ्ट की संस्कृत की मार्किंग स्कीम है आंसर की सबसे पहले तो आप व्यूडियो पॉस्ट कीजिए और कुश्चन पेपर को निकाल लीजिए पटा पटा आंसर बताती जा रहे हूं संस्कृत का सब्जेक्ट है यह ध्यान दिजिएगा ठीक है जो भी पराज हुआ था अच्छा तो यह आता है फर्स्ट के अ में देखिए वन टू थ्री यह ओप्शन है आपके पास आंसर है यह तो स्क्रीन शॉट ले लिजिए यह वीडियो पॉस्ट करके मैस कर लिजिए आ में आपके यह आंसर है ठी फ्री का घह सेकंड का गह और थर्ड का को ठीक है फोर्थ में ख अंसर आएगा अब आगे आते हैं खंड ख रशनात्म कारे वाला है यह पत्र ले खम में आपको इन पॉइंट्स को लेते वे पत्र बनाना था ठीक है उसके बाद प्रश्ट तीन में चित्र वर्णन करना था तो चित्र वर्णन इस तरह का अगर आपका है चेक कर लिजिए तो आपके मार्क्स फुल बनते हैं ऑप्शन इसका दो ऑप्शन है इसमें अनुछियद लिखना था ऑप्शन में ठीक है तो यह पॉइंट अगर आपने लिखे होंगे तो आपके मार्क्स फुल बनते हैं Q4 अनुवाद करना था केवल वाक्य पच्चनम ठीक है तो यह अनुवाद के आंसर देखिए यहाँ पर दिये हुए है स्क्रीन शॉट ले लिजिए सामने आपके है देखिए अब ध्यान से देखिए ठीक है गा में देखिए संधी विच्चेत करना था तो यह संधी विच्चेत दे रखं आपके सामने यह संधी है संधी विच्चेत यह आंसर है ठीक है सिक्स्त में देखिए शब्द रूप आनी लिखना है तो पहले का घा देखिए दे रखं इया सेकंड का घा है and third का होगा fourth में का और fifth का घा ऑप्संन होगा 7th question में भी देखिए यहाँ पे 7th के 1st का गह, 2nd गह, 3rd ख, 4th में का और 5th का ख आंसर है 8th question कारक उब्बत विभक्ति करना है आपको तो 8 का गह, 1st का गह, 2nd का ख, 3rd का गह, 4th का गह और 5th का आंसर है अच्छा, आप 9th में देखिए प्रत्य करना है, यहाँ आपर बता रखा है किस तरह से यह सभी आपको दे रखे हैं, मैच कर लीजिया 10th में संख्या है, तो 10th के पहले का आंसर यह रिणी है 2nd का आंसर अश्टा, विशंती, फिर यह, फिर यह, नेक्स्ट आप देख लिजिए, ठीक है 11th में उपसर्ग इस तरह से निकालने थे, तो होप आपने सही किया होगा 12th में आवयवयानी बताना था तो यह आंसर है, आपके सामने हैं यह आंसर, screen पे ghar part में 13 question ghar का a part के यह 3 है, answer a part के यह 3 हैं और e part के यह 3 हैं, ठीक है 14th question, 14th का a part के a part के यह 3 है, तीन आप भाग है उसके यह 3 आंसर और e भाग के यह भाग like यह पह CSR है पंद्रवे में देखिए आव भाग के यह आंसर है ठीक है आव भाग के यह आंसर है आपके सामने वीडियो पॉस्ट करकर करके आप देख सकते हैं और यह भाग के यह तीना आंसर है सोलवे में देखिए यह आंसर दिया हुआ है काम कस्य का के कास्मिन या कुत्र ठीक है सतरवे का कव कव भाग के यह तीना आंसर है कव भाग के यह आंसर है ठीक है अथवा में भी है अथवा वाले में यह आंसर होंगे अठारवे में देखिए इस तरह से हैं ये सीरीज पहले देखिए सात्वा लिखना है गबर मैं आपको दिखा देती हूं यहां से फिर सेकंड फिफ्ट एट थर्ड फर्स्ट और उसके बाद सिक्स्थ और फॉर्थ 19 का कव में देखिए एक मिनिट कहां गया एक मां आपको दिखाती हूं 19 उनिस्वा कोश्चन तो 19 वे कोश्चन का कव का पहले का का अंसर है सेकंड का गः थर्ड का गः और फॉर्थ का खा अंसर है एंड इसका खा ओप्सन देखिए यह सारे आंसर होंगे स्क्रीन शॉट ले लिजिए तो उमीद करती हूं आपको यह सारे कोश्चन के आंसर समझ में आ गए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जूरूर कीजेगा क्योंकि अब आप 10th क्लास में जा रहे हैं और आपके लिए all the best तो 10th क्लास के सभी सब्जेट की वीडियो आपको हमारे चैनल पे प्ले लिस्ट में मिल जाएंगी ठीक है और आगे भी हम वीडियो अप्लोड करते रहेंगे सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा फिर मिलते हैं बच्चों